जिंदगी हसाए, तो समझना की अच्छे करमों का फल मिल रहा है, और जब रुलाए, तो समझना की अच्छे करम करने का समय आ गया है। सब कुछ खोकर भी, अगर आप में कुछ करने की हिम्मत बाकी है, तो समझ लीजे, आपने कुछ भी नहीं खोया। घायल तो यहां हर एक परिंदा है, मगर जो फिर से उड़ सके, वही जिंदा है। वक्त सब कुछ दिखा देता है, लोगों का साथ भी, लोगों की आउकाद भी। कठिन रास्तों से ना घबराएं, क्योंकि कठिन रास्ते अक्सर खूपसूरत मंजिलों तक ले जाते हैं। विश्वास करने वाले से ज़्यादा बेवकूफ, विश्वास तोड़ने वाला होता है, क्योंकि वो अपने छोटे से स्वार्थ के लिए एक प्यारे इंसान को खो देता है. अगर मरने के बाद भी जीना चाहो, तो एक काम जरूर करना, पढ़ने लायक कुछ लिख जाना, या लिखने लायक कुछ कर जाना, उस शिक्षा का कोई मतलब नहीं है, जो इंसानियत नहीं सिखाती. गलत को गलत और सही को सही कहने की हिम्मत रखता हूँ, तभी आजकल मैं रिष्टे कम रखता हूँ, डरसा लगता है अब रिष्टों से, लोग थोड़ा दे कर बहुत कुछ ले जाते हैं, सब कुछ होते हुए भी, अगर कोई खुश नहीं है, तो जरूर कहीं कुछ जीवन में खाली पन है, कुछ खाली पन ऐसे होते हैं, जो पैसों से कभी पूरे नहीं हो सकते, समझदारी इसी में हैं, कि कभी भी उस व्यक्ति पर पूरा भरोसा मत कीजिए, जिससे आप एक बार भी दोखा खा चुके हों, भीड हमेशा आसान रास्ते पर ही चलती है, जरूरी न अपने रिश्टों को उपहार दो या मत दो, पर अपने रिश्टों को समय जरूर दो, क्योंकि ताज महल को सारी दुनिया ने देखा है, पर जिस मुम्ताज के लिए वो ताज महल बना, वो उसने नहीं देखा, मुसीबते ही सिखाती हैं इनसान को जिन्दगी जीने का हुनर काम्याभी का मिलना कोई इत्फाक नहीं होता कभी हार भी जाओ तो फिर से कोशिश करना क्योंकि आप साल या दिन हारे हो लेकिन जिन्दगी नहीं जो मन की तकलीफों को नहीं बता पाता उसे ही सबसे ज़्यादा गुस्सा आता है जो सच में आप से प्यार करेगा वो आपको अपनी जिन्दगी से कभी दूर नहीं जाने देगा चाहे हालात कितने भी मुश्किल क्यों नहों बच्चे को उपहार न दिया जाए तो वो कुछ समय रोएगा लेकिन संसकार न दिये जाए तो वो जीवन भर रोएगा जिन्दगी हमें कम से कम एक बार तो ऐसे इनसान से जरूर मिलाती है जो सिरफ हमारे लिए बना होता है किसी का दिल दुखाने वाली बात कभी न कहें क्योंकि वक्त तो बीट जाता है लेकिन बाते हमेशा याद रहती है जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ दे तब खुदा किसी न किसी को आपका हाथ थामने के लिए जरूर भिज देता है सब कुछ ठीक होने का इंतजार करोगे तो बस इंतजार ही करते रह जाओगे इसलिए खुद उठो, हिम्मत करो और सब कुछ ठीक कर दो कितने अजीब रिष्टे हैं यहाँ साथ हो तो ऐसा लगता है जैसे कभी जुदा ही नहीं होंगे